Hello friends, आज के इस चैप्टर में, आज के वीडियो में हम देखेंगे कोच्चि मैंगलोर गैस पाइपलाइन का उद्घाटन, जो अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम के लिए और करंट अफेयर को देखते हुए मैंने इस टॉपिक को लिया है। तो जो लोग भी नए हैं प्लीज़ चैनल को Subscribe कर लेना, वीडियो अगर देखें और अच्छा लगे तो इसे Like कर लेना। चलिए देखते हैं कोच्चि मैंगलूर गैस पाइपलाइन क्या है और क्या-क्या इसमें चीज़ें महत्वपूर्ण हैं। अभी हाल ही में 5 जनवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोच्चि मैंगलूर प्राकृतिक गैस पाइपलाइन के उद्घाटन कार्यक्रम में हिस्सा लिया है। किसमें हिस्सा लिया है? जो प्राकृतिक गैस पाइपलाइन है उसके उद्घाटन में हिस्सा लिया है। और कोच्चि मैंगलूर पाइपलाइन इस बात का बहुत बड़ा उदाहरण है कि विकास की प्राथमिकता देखकर अगर सभी मिलकर काम करें, इनका कहना है कि अगर सभी मिलकर काम करें तो कोई भी लक्ष्य पाना कठिन बात नहीं है। मतलब इनका कहना है कोई भी लक्ष्य को आसानी से अचीव किया जा सकता है। अब अगर बात करें कि इसमें प्रधानमंत्री जी के साथ और कौन-कौन शामिल था, तो अगर मैं बात करूं इसमें शामिल होने की, तो पीएम के साथ केंद्रीय पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री, इनका क्या नाम है, ये भी शामिल थे। और अगर मैं बात करूं यहाँ के राज्यपाल भी इसमें शामिल थे। तो इन सभी के बारे में थोड़ा-थोड़ा जान लेते हैं, कौन-कौन है इनके नाम को जानते हैं। बात करूं अगर पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री, तो ये हैं श्री धर्मेंद्र प्रधान। कौन है? श्री धर्मेंद्र प्रधान ये हैं। और कर्नाटक के जो राज्यपाल हैं वजुभाई वाला, ये कौन है? वजुभाई वाला। पूछा जा सकता है एग्जाम में, ज़रूरी नहीं कि पूछा जाए, लेकिन जानने के लिए ये चीज़ ठीक रहती है कि आपको पता होना चाहिए। और केरल के राज्यपाल हैं आरिफ मो खान। कौन है? आरिफ मो खान। तो ऐसे पूछा जा सकता है। अब अगर बात करें यह पाइपलाइन के, केरल और कोच्चि के बीच में, देखिए बात करें केरल के कोच्चि में NLG terminal liquefied natural gas से नेचुरल गैस एर्नाकुलम, त्रिशूर, पलक्कड़, मल्लापुरम, कोझिकोड, कन्नूर और कासरगोड जिलों से होते हुए कर्नाटक के मैंगलोर तक पहुंचेगी। ये रूट भी पूछ लेते हैं, मैं आपको भी मैप में दिखा दूंगी ये रूट, तो ये रूट भी पूछ लेते हैं। इसे प्रधानमंत्री ने कहा कि one nation one gas grid के निर्माण की दिशा में एक बड़ी कामयाबी है ये। ये क्या है? One nation one gas grid की दिशा में एक बड़ी ही कामयाबी बताई गई है। नेचुरल गैस पाइपलाइन के फायदे क्या-क्या होंगे, इनके फायदों को भी देख लेते हैं।
इससे भारत एनर्जी सेक्टर में क्या होगा? एनर्जी सेक्टर में आत्मनिर्भर दिशा में बढ़ेगा, बढ़त बनाएगा। दोनों राज्यों के लाखों लोगों की एज ऑफ लिविंग में बढ़ोतरी होगी। जब जाहिर सी बात है वहाँ से पाइपलाइन निकलेगी तो बहुत सारी सुविधाएं होंगी, तो वहाँ से क्या होगा, एज ऑफ लिविंग भी इनकी बढ़ेगी। पाइपलाइन से सीएनजी आधारित सिस्टम का आधार बनेगा। नेचुरल गैस से प्रदूषण भी कम होगा, पॉल्यूशन को भी कम करेगा। ये मैंगलोर केमिकल और फर्टिलाइजर प्लांट को ऊर्जा देगी, कम खर्च में खाद बनाने में मदद भी करेगी। ये पाइपलाइन मैंगलोर रिफाइनरी और पेट्रोकेमिकल को ऊर्जा देगी, स्वच्छ ईंधन भी उन्हें देगी। क्या है यह प्रोजेक्ट, थोड़ा सा देखते हैं। कोच्चि मैंगलोर प्राकृतिक गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट के तहत gas authority of India limited, जिसे हम गेल भी कहते हैं शॉर्ट में, तो gas authority of India limited 450 kilometre लंबी गैस पाइपलाइन का निर्माण किया है। यह पाइपलाइन रोजाना 12 मिलियन मैट्रिक घन मीटर के नेचुरल गैस पहुंचाने की क्षमता रखती है। 3000 करोड़ रुपए की परियोजना से रोजगार के बारह ला, बारह लाख मानव दिन तैयार हुए हैं। गैस पाइपलाइन को बिछाया जाना एक बड़ी इंजीनियरिंग चुनौती था, क्योंकि इस पाइपलाइन के रास्ते में क्या था, 100 से ज़्यादा जलाशय और नदियां भी थे, इसीलिए इसको बिछाने में बहुत ही ज़्यादा मुश्किलें आई। लेकिन फिर भी इस पाइपलाइन को हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ड्रिलिंग के ज़रिए तैयार किया गया है। किसके ज़रिए? हॉरिजॉन्टल जो ड्रिलिंग है डायरेक्शन में, उसके ज़रिए इसे तैयार किया गया। इस पाइपलाइन से रास्ते में पड़ने वाले जिलों की औद्योगिक इकाइयों को भी नेचुरल गैस की सप्लाई हो सकेगी। देखते हैं थोड़ा गेल के बारे में बहुत थोड़ा सा। गेल इंडिया लिमिटेड भारत का एक नवरत्न सार्वजनिक उपक्रम है और भारत की प्रमुख प्राकृतिक गैस कंपनी भी है, जिसमें प्राकृतिक गैस मूल श्रृंखला के सभी पहलुओं और संबंधित सेवाओं का समावेश है। 16 अगस्त, इसका गठन जो हुआ था वो हुआ था 16 अगस्त उन्नीस सौ चौरासी में। गेल इंडिया लिमिटेड को अगस्त 1984 में पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के तहत एक केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम पीएसयू के रूप में इसे शामिल किया गया था। ये छोटा सा टॉपिक था जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया, लेकिन एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है और कई बार पूछा जा सकता है करंट में कुछ भी इसमें टॉपिक बनाकर, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देख लें। जहाँ पर भी अपने नोट्स बना रहे हों वहाँ पर इसे लिखते चलें। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, नमस्कार।